हेलो एवरीवन, होप आप सब बढ़िया होंगे। सो, आज डेट है चार तारीख, चार मार्च और टाइम हो रहा है नौ। कुछ किया नहीं है आज, दिखने को मिल ही रहा है ग्रुप्स में सभी सब रेस्ट ले रहे थे, अकाउंट्स का पेपर था कल। सो, हमने शेड्यूल बनाया है पाँच, छः और सात, तीन दिन के लिए। बट मेन फोकस अभी हमारा रहेगा आज की रात पाँच तारीख और छः तारीख को। पढ़ना क्या है, स्टार्ट कहाँ से करना है, मटेरियल कहाँ से मिलेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कब मिलेंगे, इन सब के बारे में आइए देखते हैं वीडियो में। देखिए गाइस, आप दस बजे से लेके बारह बजे तक रात को आज आराम से बैठ सकते हैं। कल की भी छुट्टी है, परसों की भी छुट्टी है। सो थोड़ा सा रेस्ट ना लेके जब तक ये एग्ज़ाम चल रही है एटलीस्ट तब तक आप रात को जाग सकते हैं। लड़कियों को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, सिर्फ एक रूम चाहिए आपको। हद से हद आप प्लेलिस्ट देख लीजिए, ईयरफोन लगा लीजिए, पेरेंट्स को कोई इशू नहीं होगा अगर आप पढ़ाई के लिए वीडियोस देखेंगे तो। मैं अपनी तरफ से जितनी मोटिवेशन दे सकता हूँ, आपको फोर्स कर सकता हूँ पढ़ने के लिए, मैं करता हूँ। मैंने ग्रुप्स में ई वी एस का सारा ए टू जेड सिलेबस भेज दिया है, सिर्फ B.COM PROGRAM की बात हो रही है अभी। सो, अभी आपके पास टाइम है दस से लेके बारह बजे तक का। अब एग्जैक्ट टाइम मैं आपको बताऊँ तो सवा नौ हो रहे हैं एंड वीडियो थोड़ी सी एडिट होएगी एंड then YouTube पे शेयर होगी, तो वो उसका टाइम आप हटा दीजिए। साढ़े नौ बजे लगभग अपलोड हो जाएगी एंड आपके पास शेयर हो जाएगी वीडियो। सो, दस से बारह अगर आप बैठते हैं और सिर्फ एक यूनिट, सिर्फ एक यूनिट आप कवर कर लेते हैं, वीडियो देख लीजिए, वीडियो तो हर कोई देख सकता है, खाना खाते हुए एक घंटे की वीडियो देखने में क्या जा रहा है, वीडियो देख लीजिए या एक पीडीएफ का बस एक यूनिट देख लीजिए, कोई इशू नहीं है दो घंटे में एक यूनिट कवर करने में। एटलीस्ट आपका ये होगा कि हाँ टेन परसेंट हो गया सौ में से। Then move करते हैं कल के लिए। कल क्या करना है, कल दस से बारह सुबह मैक्सिमम लोग सात आठ बजे उठ जाते हैं, जैसे मेरे को बताते हैं अपना शेड्यूल, बाकी घर की बात तो मैं नहीं जानता। मेरे को मेजर बच्चों ने कहा है कि हम सात बजे उठ जाते हैं सर, दस बजे तो बहुत दूर की बात है, हम आठ बजे उठ के बैठ जाते हैं, हम पढ़ने लग जाते हैं। गर्ल्स मेजरली सुबह उठ के जल्दी पढ़ने बैठ जाती हैं, बॉयज़ भी उनको फॉलो कर सकते हैं, बहुत अच्छी रूटीन है सुबह पढ़ने की, माइंड फ्रेश रहता है एंड याद रहता है लंबे समय तक। सो, कल अगर आप मैक्स टू मैक्स दस बजे भी सुबह उठते हैं तो दस से बारह आप ई वी एस पढ़िए, इन्वायरमेंटल साइंस या रीडिंग इंडियन फिक्शन। क्यों? क्योंकि ढाई ढाई घंटे के पेपर हैं दोनों, दोनों पेपर ढाई ढाई घंटे के हैं, या एक पेपर शायद दो घंटे का भी है, आ, नहीं कम्युनिकेशन का दो घंटे का है। सो ई वी एस और रीडिंग का ढाई ढाई घंटे के पेपर है, तो आप मान लीजिए लेंदी तो हो गई। नब्बे मार्क्स के पेपर के लिए तीन घंटे मिल रहे हैं और पेपर छूट रहा है बच्चों का, तो सोचिए ढाई घंटे में तो क्या ही कर लेंगे हम।
हमें सिर्फ पास होने तो हम एटलीस्ट पर डे एक यूनिट भी कवर करें ना तो बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। फिफ्टी परसेंट हमारे कहीं नहीं गए। बाकी आप जब मांगते हो मैं आपको शेयर कर ही देता हूँ सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। एंड मैं कभी भी किसी वीडियो में भी लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए नहीं बोलता। क्यों? क्योंकि मैं भी आपके साथ का हूँ, मेरे को भी ये चीज़ें पसंद नहीं है। सो, वापस आते रूटीन पे। सो, कल आप सुबह उठ के आराम से, मैं ये नहीं कह रहा दस से बारह है तो दो घंटे बैठ के रच के पढ़ना है, पंद्रह पंद्रह मिनट का गैप ले लीजिए। एक टॉपिक कवर हुआ, चलो जी चाय पी ली, पानी पी लिया, नमकीन खा ली, देन फिर पंद्रह मिनट बाद बैठ जाओ आराम से। दो घंटे में एक यूनिट कोई भी कभी भी कर सकता है, घूमते फिरते। खेलने जा रहे हो, रास्ते में बोर हो रहे हो, वीडियो खोल ली, अरे ये टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है तो दोस्त से डिस्कस कर लिया, उसको नहीं आता तो हाँ तेरे को पता है इन्वायरमेंटल में ये ये चीज़ें आ रही है, हमारा नया टॉपिक शुरू हुआ है, तुम्हारी टाइम पे था, ये सब आप डिस्कस कर सकते हो। तो मैं भी यही करता हूँ और उससे मेरा रिफ्रेश भी हो जाता है कि हाँ मैंने ये पढ़ा था, ठीक है, आ गया याद। देन कल आप चार से आठ इंग्लिश फ्लुएंसी कर सकते हो, कम से कम ग्रामर पोर्शन, रिटर्न नहीं कह रहा मैं, रिटर्न में आ जाता है नोटिस वगैरह सारी राइटिंग, सिर्फ ग्रामर पोर्शन आप कर लीजिए। जैसे आपने देखा था एम सी क्यूज़ में कितना गंदा एम सी क्यूज़ आया था, उसमें हमें अंडरलाइन करा भी नहीं मिला था कि प्रोवर्ब क्या है, एडवर्ब क्या है, बताना क्या क्वेश्चन में, ये नहीं आया था, ये पता ही नहीं लगा था हमें। सो, अब क्या करते हैं पेपर में, अब ये तो रब ही जाने, तब की तभी देखी जाएगी। इंग्लिश में भी आप, मतलब ये नहीं है कि ऑन द डे, देखो मैं भी आपकी तरह एक स्टूडेंट हूँ, ये तो बच्चों ने अपना प्यार और ट्रस्ट की वजह से मेरे को सर बोलना शुरू किया है, एंड मैं तभी ये सब चीज़ें शुरू कर रहा हूँ क्योंकि मैं रिस्पेक्ट रखता हूँ आपके लिए। सो, इंग्लिश का ये मत सोचिए कि इंग्लिश वाले दिन पढ़ेंगे, इंग्लिश में बहुत सारी चीज़ें हैं। आप ग्रामर भी अगर खोलेंगे ना तो पुराना याद करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। ये सुबह अगर आप कहो कि दस बजे मैं सब कुछ भेज दूँ और आप सब कुछ पढ़ लोगे तो प्लीज़ ऐसे मत करना। मैं भी अभी बारह बजे बैठूँगा, मैं भी कुछ ना कुछ टाइम निकाल के आपकी क्वेरी सोल्व करने के बाद मैं भी बैठता हूँ पढ़ने। मेरे को अकाउंट्स के पेपर में आप मानोगे नहीं, अकाउंट्स के पेपर वाले दिन मैं बैठ के पढ़ूँ। क्यों? क्योंकि आपकी क्वेरीज पहले थी मेरे लिए। बेशक लोगों ने अब्यूज़ भी किया मेरे को कि आपने टाइम पे नहीं भेजा मटेरियल, आपने ये नहीं किया, आपने वो नहीं किया, बट मैं क्या करूँ, आपके लिए टाइम निकालना पहले ज़रूरी है। मैं औरों की तरह ये प्रमोट नहीं करता कि मेरे को नाम चाहिए, मेरे को ये चाहिए, वो चाहिए। आपको आना है आइए ग्रुप में, आपको नहीं आना नहीं आइए। मेरा काम है आप सबको बस इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना। Back to schedule. So ten to twelve आपने ई वी एस कर लिया या रीडिंग इंडियन फिक्शन कर लिया, देन ब्रेक ले लीजिए, तीन चार घंटे आराम से सो, नहाओ धो, खाओ पियो, सब कुछ कर लिया। देन चार बजे, चार से आठ जब मर्जी बैठिए, मैं ये नहीं कह रहा चार से आठ चार घंटे लगातार पढ़िए, जब मर्जी बैठिए, बट कोशिश करिए कि आठ साढ़े आठ तक कवर करके फिर बाहर भी टहलने जाइए, घूमो फिरो थोड़ा। ये नहीं कि घर पे बैठे रहना है इस सेमेस्टर है तो। एस ओ एल है यार, बस पास होने की सोचो। और पास होने की टेक्निक्स तो मैं आपको बताता ही रहता हूँ, कोई टेंशन नहीं लेगा। मैं भी आपसे कम पढ़ रहा हूँ, बेशक मेरे बिजनेस है अलग और नॉलेज हर चीज़ की है, बट मैं आपको भी ग्रो करना चाहता हूँ अपने साथ। मेरा तो जैसे चल रहा है वो मैं परफेक्ट हूँ अपनी लाइफ में, बट मैं आप सबको साथ लेके ग्रो करना चाहता हूँ। इंग्लिश कर लीजिए कल चार से आठ and E V S. E V S मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ढाई घंटे में मेरे को नहीं लगता सबका पूरा पेपर हो पाएगा। अगर आप थोड़ा थोड़ा भी पढ़ते हैं ना तो बहुत चीज़ें हैं ई वी एस में, हर टॉपिक का अलग सिनेरियो है, अलग चीज़ें हैं, इकोसिस्टम अलग चीज़ है। देन ये आप जितनी भी इन्वायरमेंटल की चीज़ें देखते हैं, हर टॉपिक कुछ रिलेट नहीं होता, सब अपने में ही नया टॉपिक है, ठीक है। सो कल का भी दिन आपका निकल गया E V S, reading Indian fiction और इंग्लिश फ्लुएंसी की स्टार्टिंग में। देन आ जाते हैं छः तारीख को। छः तारीख को आपका है मंडे। सो मंडे को अगर आप दस बजे भी उठते हो तो दस बजे भी उठ के आपके पास बहुत टाइम है। इंग्लिश मत छुओ दस बजे, मैं ये नहीं कह रहा इंग्लिश सब कवर कर लो, आप इंग्लिश की जगह ई वी एस कर लो, रीडिंग इंडियन फिक्शन कर लो या कम्युनिकेशन इन एवरीडे लाइफ कर लो। तीनों में से आपको जोन सा टॉपिक सही लगता है आप वो कर लीजिए, जोन सी आपको यूनिट में इंटरेस्ट है वो कवर कर लीजिए। और आ, मेरी बार बार आपसे रिक्वेस्ट है, पूरा सिलेबस कवर करने की मत सोचिए। छः यूनिट है ना, दस यूनिट है ना, फिफ्टी परसेंट कर लो, तीन यूनिट कर लो। क्यों? चालीस मार्क्स ही तो चाहिए, पास हो जाओ। कौन देख रहा है? एस ओ एल से तुमने सौ नंबर लिए हैं, हाँ सभी कहेंगे एस ओ एल ही तो है। सो टॉप करने की मत सोचो, पास होने की सोचो। टेक्निक्स आपको मैं बता ही रहा हूँ। E V S, reading Indian fiction या इंग्लिश फ्लुएंसी, तीनों में से कोई भी एक यूनिट पकड़ लो एंड उस पर प्रोसेसिंग में ले आओ, उसको पढ़ने लग जाओ, एक यूनिट कवर कर लो। एक हो गई कल यूनिट कवर, एक आज रात को एंड एक हो गई छः तारीख को, तीन यूनिट कवर, बस और क्या चाहिए। तीन सब्जेक्ट की तीन यूनिट हो गई। इंग्लिश भी माने तो यूनिट इन द सेंस में रही है कि राइटिंग स्किल्स कर लो या ग्रामर कर लो। मैं काइंड ऑफ यूनिट ही उसको कह रहा हूँ, क्यों? क्योंकि डिस्टिंग्विश करना अलग अलग थोड़ा प्रॉब्लम है मेरे लिए, मुश्किल हो जाएगा। देन दो बजे कल, छः तारीख को दो बजे दोपहर में, दो से लेकर रात को बारह बजे तक का आपको जितना टाइम है ना, दो से बारह लिख लीजिए कहीं से, कहीं पे लिख लो, दो से बारह सिर्फ इंग्लिश पढ़नी है हमने, कोई नया सब्जेक्ट नहीं लाना, कुछ नहीं करना, सब भूल जाओ। अकाउंट्स हो गया, निपट गया, मार्क्स देखी जाएगी। दो से बारह अपना इंग्लिश फ्लुएंसी का रच के पढ़ो। देन आपको और भी नोट्स चाहिए होंगे, इंपॉर्टेंट चाहिए होंगे, कोई कॉम्प्रिहेंशन कैसे आना है, ये सब स्ट्रेटजी सब कुछ चाहिए होगा, वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, वो मेरे ऊपर छोड़ दो। बस पर्सनल मैसेज थोड़े अगर मैं रिप्लाई ना कर पाऊँ टाइम पे तो सॉरी, क्योंकि मेरे पे दिन में सौ मैसेज आते हैं। आप चाहो तो मैं स्क्रीनशॉट्स भी आपको शेयर कर सकता हूँ कि कितने मैसेजेस हो जाते हैं मेरे पे। तो सबको टाइम पे रिप्लाई करना तो बहुत मुश्किल है। सो, ये आपकी रूटीन है, आप इस रूटीन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए एंड अपने अकॉर्डिंग इसको SCHEDULE कर लीजिए कि दस से बारह में मेरे को क्या क्या करना है, कितने घंटे का गैप लेना है, कितने मिनट का गैप लेना है, जो आपको करना है आप रीअरेंज कर लीजिए। एंड मेरी तरफ से बेस्ट SCHEDULE है आपके लिए, अगर आप फॉलो करो तो बहुत अच्छा है, बहुत आगे तक जाओगे। हर सेमेस्टर में मैं कुछ ना कुछ नया SCHEDULE, नया पैक्स, कुछ ना कुछ भेजता रहूँगा। और हाँ, ये बस B.COM PROGRAM के लिए है। B.COM HONS का अभी मैंने ग्रुप बनाया है, उसमें स्टूडेंट्स बहुत कम हैं, बट मैं इनिशिएट ले रहा हूँ कि जितना मैं बेस्ट मटेरियल भेज सकूँ भेजता हूँ। मेरे को थोड़ा सा आप बस टाइम ही दे दीजिए, और तो मैं आपसे क्या ही मांग रहा हूँ ना, लाइक शेयर कमेंट कुछ भी नहीं चाहिए मेरे को। मेरे को बस आपका टाइम चाहिए, मेरे को थोड़ा सा टाइम दे दो कि मैं चीज़ें अपलोड कर सकूँ एंड आपकी क्वेरी सॉर्ट आउट कर सकूँ, जो मैं अपना बेस्ट कर सकता हूँ वो देने के लिए बस थोड़ा सा time. Thank you everyone for trust and support and love. Thank you for everything students. Thank you.